नमस्कार निउस वर्ल इंडिया देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल यूपी के फते पुर्जिले के असो थर में आज परदेश सरकार कैबिनेट मंत्री और निशाद पाटी के राष्ट्य अध्याग्ष संजे निशाद एक दिवस्य दौरे पर है और इस दोरान उन्होंने विपक्षियों पर जम करती खा हमला बोला है 2024 के तैयारियों के लिए निशाद को जोडने की तैयारियों में जुटे हैं उन्होंने कहा कि जिस तरह से निशाद विरादरी का सपा बसपा उपयोग कर उनके वोट से सरकार बना कर भूल जाती थी लेकिन अब निशाद समाज जागरुक हो रहा है वहीं उन्होंने स्वामी परसाद मोरया द्वारा दिये गए राम्चरितमानस पर बयान को लेकर उन्होंने कहा कि इडियेट्ज और डॉट कहकर अंग्रेजों ने जो अपमान और बचसलू की ट्रें में गांधी जी के साथ किया था वो दर्द गाधी जी ने समझा था उसी प्रकार ही धरम की आड़ पर अपमान जना कर टिपने शुद्र समाज को की जाती है और शुद्र समाज की दर्द समझ सकता है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है अच्छा बन रहा था उसका भी देखे दें निश्ची दरू से जो हमने पिछली सरकारों ने जो छोड़ गए तो अब हम कैसा चले रोकरते है अगली खबर के और बुलंद खंड के महोबा जिले में प्रवासी पक्षियों के संडरक्षन और एको टूरिरिजम को बढ़ावा देने के लिए यूपी नेचर एंड बर्ड फेस्टिवल का शुभारम अनेजीव और पर्यावरण राज्यमंत्री डॉक्टर अरुन कुमार ने फीता काट कर किया है उदघाटन की पूर्व संध्या में रंगा रंग कारेकरम का आगास किया गया था और जील के किनारे एक पांच सितारट टैंट सीटी को भी बसाया गया है जिसमें प्रवासी पक्षियों को देखने आने वाले प्रेटक रुखेंगे संभल में भारत्य किसान यूनियन अराज नेतिक असली के जाम के एलान को पुलिस ने विफल कर दिया है जाम लगाने की कोशिश कर रहे 66 भाक्यू कारेकरताओं को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है वही तमाम किसानों को पुलिस ने उनके घरों पर नजर बंद किया है आपको बताते चले कि किसानों ने गन्नमुले 450 घोशित करने की मांग को लेकर दो फरवरी को परदेश व्यापी जाम का एलान किया था किसानों के आखवान पर पुलिस प्रिशाषन चोक करना नजर आया है बदायों की कोतवाली उज्ञानी के बुर्रा फरीदपूर के रहने वाले 45 वर्षिय ओमवीर और 45 वर्षिय माफ कीजे 35 वर्षिय विश्पाल उस हेत थाना चेतर के ही मुगर्रा नगला गाउन रिष्टेदारी में जा रहे थे कि थाना कादर चोक चेतर के ततारपूर गाउं के पास मैजिक गाडी ने बाइक सवारों को टक कर मार दी जिसमें ओमवीर और विश्पाल दोनों लोगों की मौत हो गई है फिलाल पुलिस ने दोनों शेवों को कबजे मेले कर पोस्ट माटम के लिए भेज दिया है पुलिस के द्वारा करीब 15 सालों से फरार चल रहे एक वान चिट अभियोक्त को गिरफतार कर लिया गया है से ही फरार चल रहा था और एक वान चिट अभियोक्त श्री परसाद पुतर ज्वान की परसाद को गिरफतार किया गया है उन्होंने बताया है कि सहारनपूर के SSP डॉक्टर वीपिन टाडा के द्वारा ही गिरफतार करने वाली पुलिस टीम को 25,000 नगत पुरुसकार से पुरुसकृत भी किया गया है और गिरफतार अभियोक्त को जन्पत बांका बिहार से 48 घंटे के टॉरिजम जिमांट पर लेकर नियाले में पेश किया जा रहा है वांचित अभियोक्त को गिरफतार करने वाली टीम में उपनिरक्षक गौरब चोहान कॉंस्टेबल अंकित यादव कॉंस्टेबल कासिम मौजूद रहे इसने यह क्या करते थे चार लोगों गैंग यह बहार से आये थे और यहां पर दिली रूट में एक वादी के घर बेन उन्हें काम कर रहे थे और वहां से चोरी कर ली ते कुछ समान जिन पार उपता है उसमें से एक अभ्यूक्त की मृत्तिव का प्रमान मिल चुका है दो अभ्यूक्त अभी फरार हैं उनके पार ने पता कर लिया गया है जल्दे उनकी रस्तारी हो जाएगी तो सहारनपूर से आपको खबर बता रहे हैं जहां पर पुलिस के द्वारा करीब 15 सालों से फरार चल रहे कवांचित अभ्यूक्त को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और ट्रेस वारता में ही सहारनपूर के एसपी सीटी अभीमन्यू मांगलिक ने जानकारी देते हुए बताया है कि मुकबीर की सूजना पर थाना सदर बाजार पुलिस द्वारा करीब 15 सालों से फरार चल रहे कवांचित अभ्यूक्त शिरी परसाद पुतर जानकी परसाद को गिरफ्तार किया गया है। बन्चित अभ्यूक्त को गिरफ्तार करने वाले टीम में उपर निरिक्ष्यक गौरप चोहान कॉंस्टेबल अंकेत यादव कॉंस्टेबल कासी मौजूद रहे। कारा मंडल मौजूद इस पान मंदिर के ही कृष्ण भक्त गोलखर के सडकों पर ब्रमन करते दिखे गए हैं। पर उनका उद्धिश्य श्री कृष्ण की भक्ति को सबके अंदर जगाना है। इस दुरान में कृष्ण भक्ति भी ढोल नगाडों के साथ हर्मोनियम के साथ कृष्ण भक्ति की करते हुए नजर आए है। लोग आ रहे हैं अंतर आफ्टी क्रिश्ण भावना मसंग यानि स्कौन इसको बोलते हैं हर्य कृष्ण अंदोलन और हमारा गोलखपुर्ण सेंटर है तारा मंडल में दो वास से और यह आज निकल लाए श्री हैनाम संकिर्तन हर्य किष्ण महामन का किर्तन जिसकी फिर्वा जमाय साथ हैं परमपुज भक्ती धीर दामुदर्स्वामी महराज जो कि अफ्रीका महादीव के नाइजीरिया देश के लागो सहर से हैं अब खबर गाजीपूर से हैं जोहाँ पर पुलिस ने दो हैरोईन तसकरों को गिरफतार कर लिया है पुलिस ने पकड़े गए तसकरों से एक तश्मिलों 20 करोड की है और बरामत हैरोईन 1 किलो 200 ग्राम की है जिसकी अनुमानित कीमत 1 करोड 20 लाख रुपे बताई जा रही है और पुलिस ने तसकरों को साधियाबाद थाना चेतर के यूसुफर से गिरफतार किया है पकड़े गए तसकरों पर गैंस्टर समेत मादक पतार्थों की तसकरी के कई मामले तर्च है पुलिस ने तसकरों के पास से 70,000 रुपे नगत और दो लगजरी गाडिया भी बरामत की है हमारी स्वार्ट सर्वुलेंस टीम तता थाना साधियाबाद की टीम ने अच्छी सबल का प्राप की है रात ये लोग चेकिंग कर रहे थे तो इन्हें सूचना मिली थी यह एक बिहार का बड़ा डग तसकर है जो यहां डिलीवली देने के लिए आ रहा है इस सूचना पर इन दोनों लोगों को साधियाबाद छेत्र में इंटरसेप्ट किया गया वहां इनकी गयत तारी की गई जब इनकी गाड़ियों की और इनकी तलाशी दी गई तो इनके पास बाहरी मात्रा में हेरोईन करीब एक किलो 200 ग्राम हेरोईन दोनों के पास से वरामद हुई है सब्तर हिजार रुपे जो इसके लेंदेन में इनका चल आता उसके और इनके दोनों की गाड़ियां जिसे यह दोनों इस्तेमाल करते थे इस मंगलिंग में यह भिहार से लेके आया था राम जी नाम का वेक्ति और दोनों पूर में भी NDPS में और रुभिन अपराधों में अलग-अलग ठानों से जेल जा चुके हैं वर्तमान में फिर इनके ब्यारा यही क्रिया कलाप अपनाए जा रहे थे तो आज इनके रफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है इनके और गंभी कारवाई गंगेश्ट्रेक्ट लगएरा बाद में की जाई गया इसने प्रेश क्या अब खबर पिली भीट से है जहां मोतिया बिंद का ओपरेशन कराने गए बुजूर्ग महिला की आख खराब हो गई दरसल यश्मान कार्ड के तहत ही बुजूर्ग मरीज की आख का ओपरेशन कराया था और ओपरेशन कराने के बाद बुजूर्ग ने आख से दिखना जो है सफलता हाथ लगी है पुलिस ने दो हिस्ट्री शीटरों को अवेद पिस्टल और वाहन के साथ किरफतार किया है आपको बता दे कि इस दौरान गंभेर धाराओं में फिलहाल मामला भी दर्ज कर लिया गया है तो अमेठी से आपको खबर बता रहे हैं जहां पर पुलिस के आपको भी गिरफतार किया है अब खबर काशगन से हैं जहां पर शर्धालों से भरी ट्रेक्टर ट्रॉली अनियंतरत होकर पलट गई है जिसमें हाथ से में एक किशोर की मौत हो गई है और डेड़ दर्जन लगभग शर्धालों घाय हो गए है और हाथ से की सूचना मिलते ह पुलिस पर शासन के टीम मौके पर पहुंची वहीं ये पूरा मामला सिकंदर पूर वेश्य थाना चेतर के गाउन अगला तरसी का बताया ज़ा रहा है चित्रकूट पुलिस ने लागों की चोरी का खुलासा कर दिया है और छे चोर को गिरफतार भी कर लिया है बता दे चले आपको की चित्रकूट के ही राजापूर में बीते 29 जनवरी को हुई चोरी का ही चित्रकूट पुलिस ने खुलासा किया है और दो नाबालिक चोरों समेट 6 लोगों को किरफतार किया है जिनके कबजे से चोरी के नगद रुपए 11,36,000 और सोना चांदी के जीवर भी बरामत कर लिए गए हैं पुलिस अधिक्षक वरिंदा शुकला ने जानकारी देते हुए बताया है कि घटना राजापूर थाना चेतर के राजापूर कस्बे की बताई चौर रही है और बहुत से जेवरात लगबग 620 ग्राम तीली धातू और 2 किलो 80 ग्राम सफेद धातू ये सभी कुछ चोरी हुआ था तो इसमें लगबग 72 गंटे के अंदर पुलिस ने पूरी घटना का खुलासा कर दिया और इनसे जुड़े हुए छे अभ्युक्तों की गिरफतारी हुई है और लगबग पूरे माल की बरामत भी हो गई है पूरे माल की वैल्यू लगबग 36 लाग के करीब एस्टिमेट की गई है इनके द्वारा पूरी रेकी कर ली गई थी और यहां का एक लोकल बालबचारी है प्रशांथ जिसके द्वारा पूर में भी छोटे मोटे अपरात किये गए हैं उसी के द्वारा मुक्य रूप से सार पैसा रखा हुआ है और उसने ही योजनाबत तरीके से और लोगों को प्रुचाहित किया कि उसके साथ में मिलके इस गटना को अंजाम दे तो चित्रकूर पूलिस ने लाखों की चोरी का खुलासा कर दिया है आपको बता दे कि छे चोरों को फिलहाल पूलिस ने गिरफतार किया है जुनके कबजे से ही चोरी के नगद रुपई 11,36,000 रुपई और इसके साथ ही सोना चान्दी के जेवर भी बरामत कर लिए गए है पुलिस अधिक्षा कवरिदा शुकला ने जानकारी देते हुए बताया है कि घटना राजापूरा थाना चेत्र के राजापूरा कस चेचरों को गिरफतार किया गया है जिसमें से दो जो नावालिक बताये जा रहे हैं सभी को गिरफतार कर लिए गया है पूछ ताच लगाता है जारी है अब खबर जालोन से है जहाँ पर आग का तांडब देखने को मिला है दरसल उरई के पावर हाउस के गेट पर अग्यात काड़नों से आग लग गई और आग को देख कर स्थानिय पुलिस में हरकंप मच गया है और दमकल विभाग को गाड़ियों ने कड़ी मशकत के बाद आग पर काबू पाया है तो आपको जालोन से खबर बता रहे हैं जहाँ पर आग की चपेट में करी गारिया आई है ऐसी जानकारी सामने आ रही है जालोन में आग का तांडब देखने को मिला है बता दे आपको कि आग का टांडब यहाँ पर साफ तोर पर देखने को मिल रहा है उरई के पावर हाउस के गेट पर ही अग्यात काड़नों से यह आग लग गई आग को देखकर स्थाने लोगों में दैश्यत देखने को मिली है दमकल विभाग को गाड़ियों ने जो गाड़िया थी दमकल विभाग की कड़ी मशक्कत के बाद उन्होंने आग पर काबू पाया है अब खबर बलरामपूर से है जहां ठंड बढ़ती हुई नजर आ रही है दरसल मौसम विभाग ने अनुमान जारी कर दिया था अगले दो दिन चलती रहेगी तेज ठंडी हवाया सी जानकारी मौसम विभाग ने दी थी और कई दिनों बाद आज फिर से जिले में घना कोहरा देखने को मिला है तो आपको बलरामपुर से खबर बता दे जहां पर ठंड फिर से वापसी करती हुई साफ तोर पर दिखाई दे रही है बता दे आपको कि मौसम विभाग ने पहले ही अलट जारी कर दिया था जिसके बाद अब यहां पर ठंड बढ़ती दिखाई दे रही है जो लोग अब कम कपड़े पहन रहे थे उन्होंने फिर से जादा कपड़े पहनने शुरू कर दिये हैं और इसके साथ ही ठंड के बच्चाव के लिए अलाव का भी सहारा ले रहे हैं और इतना ही नहीं रात के समय घर से बाहर निकलने से भी लोग डर रहे हैं क्योंकि ठंड का परकोब बहुत जादा नजर आ रहा है बलरामपूर में ठंड के कारण लोग परिशान है और फिर से ठंड बढ़ने के कारण लोग परिशान हो गए हैं हाला कि धूप दिखती हुई निकलती हुए दिखाई दे रही थी लेकिन फिर से ठंड का परकोब बढ़ने लगा है जिसे लोगों को परिशानी हो रही है और इतना ही नहीं आवाजाही में भी लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है फिलाल इस बुलेटन में इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार चारी है आप देखते रहें न्यूस वर्ल इंटिया